हाय फ्रेंड्स, कल हमने number 24 का सक्सेस देखा था कि 24 नंबर अपने पेट के फ़ोटो पे लिख के उसकी लाइफ को कैसे सेव किया इन्होंने। एंड uh, जब कि डॉक्टर्स ने बिल्कुल जवाब दे दिया था कि ये पेट अब बचेगा नहीं, इसको ले जाइए घर पे, डॉग था वो। एंड uh, फिर भी उसको सेव किया number 24 के हेल्प से, उसकी पिक्चर पे लिखा। तो number 24 रिलेशनशिप हो, कोर्ट केस हो, एग्ज़ाम के रिजल्ट्स हो, आपकी हेल्थ हो, या कहीं पे भी बिजनेस में, बहुत बार होता है बिजनेस में एकदम आ, कोई बिल्कुल लॉस ही लॉस है, कुछ अच्छा हो ही नहीं रहा, बिल्कुल दिक, बहुत दिक्कतें हैं, तब आप लोग किस तरह से 24 नंबर को यूज़ करेंगे। अच्छा, ये कैसे काम करता है, क्यों काम करता है, किस तक क्यों ये ब्लेस करता है, ओके आ, क्योंकि अब ये 24 नंबर बोल रही हूँ तो यहाँ पे बहुत से लोगों को लगेगा कि ऐसा थोड़ी होता है, 24 नंबर से ऐसा कैसे हो सकता है। इसलिए मैं यहाँ पे उसके बारे में सबसे एंड में बताऊंगी, लास्ट में बताऊंगी वीडियो के। अभी फ़िलहाल ये बता देती हूँ कि इसको यूज़ कैसे करना है, ठीक है। सबसे पहले हम रिलेशनशिप की बात कर लेते हैं। रिलेशनशिप में जैसे हस्बैंड वाइफ हो या फिर कपल लवर्स हों, और आप दोनों का रिलेशनशिप है लेकिन कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग्स रहती हैं, या आपको लगता है कि नहीं वो समझते ही नहीं हैं, या फिर लड़ाई झगड़े चल रहे हैं, या बहुत दूरियां चल रही हैं, आप लोग फटाफट एक काम करें, अपनी दोनों की पिक्चर्स निकालें। अगर हार्ड कॉपी है तो बेस्ट है, ओके, सो ध्यान रखिएगा, अगर आपके पास कॉपी है तो बेस्ट है, अगर नहीं है तो आप लोग क्या कर सकते हो, अपने फ़ोन में आप गैलरी में जाके अपनी जो पिक्चर्स होती हैं आप दोनों की साथ वाली जो पिक्चर है उस पर एडिट करके number 24 लिखोगे आप, ठीक है।
कॉफ़ी
अगर आपके पास कपल की फ़ोटो है तो इस तरह से आप number 24 लिखेंगे सामने लिख करके, एंड इसमें एक पॉजिटिव इंटेंशन डाल के कि ये रिश्ता अब बिल्कुल बहुत अच्छा रिश्ता है, बहुत अंडरस्टैंडिंग है हमारे बीच में और हम दोनों बहुत ब्लेस्ड हैं एक दूसरे के साथ।
करते हुए
आप इस फोटोग्राफ पे लिख के इसको रख लेंगे अपने पास। इसको रोज़ाना लिखना है नहीं, वन टाइम एक्टिविटी है, एक बार लिखा और छोड़ दिया फिर आपने इसको, ओके। सो ये जो एक्चुअली ये जो नंबर है 24, ये जुपिटर का साइन है, ओके। सो इस साइन को हम नंबर्स में रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो 24 बनता है, ओके। और ये बहुत इफेक्टिव भी है, बहुत सारे सक्सेस स्टोरीज हैं इसके, आप आजमा के देखिएगा बिना, ओके। आप सिर्फ number 24 लिखिए अपने अपने पिक्चर्स पे, अपने दोनों पार्टनर्स के पिक्चर्स पे लिखो आप लोग 24 और फिर देखना, वन टाइम एक्टिविटी है बस। अब आते हैं हम Exams पे। Exams में जब आप लोग मान लीजिए अपेयर करने वाले हैं, कोई बहुत इंपॉर्टेंट एग्ज़ाम है, तो आप अपने बच्चों को, अगर पेरेंट्स हैं तो अपने बच्चों को ये हैबिट डालिए कि जब अपना एग्ज़ाम उन्होंने अटेम्प्ट कर लिया, क्वेश्चन पेपर पूरा, आंसर शीट पूरा लिख दिया, तो फिर लास्ट में, बिल्कुल लास्ट पन्ने पे कॉर्नर में छोटा सा एक 24 लिखें, जैसे आपको इसमें दिख रहा है वैसे। ओके, लास्ट में कॉर्नर पे लिखें, उससे कोई दिक्कत नहीं होगी, कोई एग्जामिनर उसके लिए आपको ऐसा नहीं है कि मना करेंगे कि ये क्या लिखा है। छोटा सा एक ब्लू कलर के पेन से 24 लिखना है और ये सब जहां पे भी लिखेंगे 24 ब्लू कलर के पेन से ही होगा। ओके, अच्छा ये हो गया। लीजिए कि कोई जॉब के लिए अप्लाई करने जा रहे हैं तो अपने रिज्यूमे पे लिखिए 24, ठीक है। अब बहुत से लोगों का यहाँ पे ये होता है कि हम ऑनलाइन एग्जाम दे रहे हैं तो ऑनलाइन में तो हम 24 नहीं लिख सकते हैं। उस टाइम पे जहाँ पे ऐसा हो जाता है कि आप ऑनलाइन कोई जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं या ऑनलाइन आप रिज्यूमे दे रहे हैं तो आप नहीं लिख सकते, तो उस टाइम पे आप क्या करेंगे, आप अपने लेफ्ट हैंड के थंब के नीचे वाली जगह पे 24 लिखना शुरू करें और ये आप लोग रेगुलर बेसिस पे करें, ठीक है। इसको ये चीज़ जब आप अपने हाथ पे अपने बॉडी पे लिखना शुरू करते हो तो क्या होता है, ये आपको रिलेशनशिप में भी, आपके करियर में भी, आपके किसी भी हर प्रॉब्लम से बाहर निकालने में भी, हेल्थ में, हर चीज़ में आपको हेल्प करना शुरू कर देता है, ठीक है। तो आप अपने हाथ पे थंब के नीचे लिखें। आप कोशिश करें कि आप आ, इसको जब भी ये लाइट हो तो इसको वापस से डार्कन कर लीजिए, ठीक है। इसको मतलब हल्का मत पड़ने दीजिए, इसको वापस से आप डार्क कर लीजिए, ठीक है। और ये जितना डार्कन रहेगा आपके हाथ पे उतना इफेक्टिव रहेगा। ये तो हो गया आपके लिए। ना अगर किसी का कोर्ट केस चल रहा है, काफ़ी लंबे टाइम से चल रहा है कोर्ट केस, तो आप क्या कर सकते हैं, आप लोग अपने जो ये फाइल होती है, ठीक है, उस फाइल, अगर फाइल है आपके पास अवेलेबल है तो उस फाइल के पीछे या कहीं पे भी किसी भी पेपर पे आप 24 लिखें, ज़रूर लिखें। अगर इन केस ऐसा है कि आपने फाइल सबमिट कर दी है और अभी कोई पेपर्स नहीं है आपके पास, तो आप क्या कर सकते हैं, आप जब भी केस की हियरिंग के लिए आप जाएं कोर्ट में तो आप क्या करें, अपने हाथ पे 24 लिखें, साथ में एक पेपर लें, प्लेन पेपर लें वाइट कलर का, उस पेपर पे बड़ा सा 24 लिखें और उसके नीचे आप सिर्फ इतना लिखें कि मैं ये केस जीत चुका हूँ, thank you thank you thank you universe, ठीक है। ये केस बिल्कुल मेरे फेवर में आया है, इसकी जो भी इसका रिजल्ट है वो सब मेरे फेवर में है। पॉजिटिविटी के साथ आप इस पेपर को फोल्ड करके अपने वॉलेट में, पर्स में, पॉकेट में रख के जाएं, ठीक है। ये आपको बहुत हेल्प करेगा एंड यस बहुत हेल्पफुल होता है। ये हो गया कोर्ट केस के लिए। नाउ एक चीज़ और बता दूं कि अपने हाथ पे अगर कोशिश करें तो सब लोगों को लिखना है। अब बिजनेस वालों के लिए, सपोज आपका ऑफिस है या बिजनेस का कोई एरिया है, फैक्ट्री है, कुछ भी है, कोई जगह है जहाँ से आपका काम चलता है, रोजगार चलता है, ठीक है, तो आप वहाँ पे क्लाइंट्स आएँ, कस्टमर्स आएँ, सेल बढ़े, उसके लिए हम क्या करें, आप एक काम कर सकते हैं, एक फ्रेम बनाइए, बढ़िया एक फ्रेम बनाइए सुंदर सा, 24 लिखा हुआ, 24 ब्लू कलर से होगा, वाइट कलर का बैकग्राउंड रहेगा। ओके, मतलब वाइट कलर के पेपर पे 24 लिखा हुआ होना।
और उसको चाहिए अपने
फ्रेम करा के अपने अपने आप, आपका जो ऑफिस एरिया है या जो पर्टिकुलर आपका ए ऑफिस है या शॉप है या कोई काम चलता है, वहाँ पे आप फ्रंट के वॉल पे लगाएं।
वहाँ से आपका भी जगह
फ्रंट का वॉल मतलब वो वॉल जो आपके द, जो एंट्रेंस की तरफ फेसिंग है, मतलब कोई अगर एंट्री कर रहा है तो उसको सामने 24 दिखेगा। ठीक है, तो बहुत सिंपल है, ये आपके बिजनेस में यहाँ से हेल्प करेगा, आप वहाँ पे 24 लिखेंगे। ठीक है, इसके अलावा और कहाँ यूज़ कर सकते हैं आप लोग? हेल्थ वालों के लिए, जो हेल्थ प्रॉब्लम में है, फंसे हुए, बहुत दिनों से बीमार चल रहे हैं, दवाइयाँ लगनी बंद हो जाती हैं, वो अपने मेडिसिन के जो, जो मेडिसिन चाहे वो बॉटल में हो या फिर टैबलेट का जो पूरा पत्ता होता है उस पर आप कहीं पे भी उस स्ट्रिप पे आप कहीं पे 24 लिखें। हो सके तो एक वाइट कलर का पेपर ले लें, छोटा सा चिट ले लें, उस पर 24 लिख के वहाँ पे पेस्ट कर दें। ओके, ये करें, इससे भी आप लोगों को बहुत फ़ायदा होगा। ओके, दूसरा, इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, आपकी जितनी मेडिकल रिपोर्ट्स आई हैं उन सारे रिपोर्ट्स पे आप 24 लिखो। जो बहुत ज़्यादा आपको लगता है कि रिपोर्ट बिल्कुल ही ख़राब रिपोर्ट है, मेरे हेल्थ के लिए बिल्कुल सही रिपोर्ट नहीं थी, ओके, उस रिपोर्ट को देख के हम सैड हो जाते हैं, उस पे तो आप ज़रूर 24 लिखिए। ठीक है, क्योंकि ये उन्हीं सब चीज़ों को ठीक करने का जादू करेगा। दिस इज़ रियली, जो लोगों को इसमें विश्वास नहीं है वो प्लीज़ मत करिएगा।
मैजिक
ट्राई करने के मकसद से मैं हमेशा मना करती हूँ, कभी भी मेरे टेक्निक्स को ट्राई करने के मकसद से मत कीजिए। करना है तो पूरे फेथ एंड बिलीफ के साथ, एंड करने के बाद जस्ट रिलैक्स, छोड़ दीजिए चीज़ों को, काम करने का मौका दीजिए यूनिवर्सल पावर्स को, डिवाइन पावर्स को, इन एनर्जीज़ को वर्क करने के लिए आपको अपनी थॉट को छोड़ना होगा, रिलीज़ करना होगा। ओके, सो बहुत सिंपल तरीके मैंने बता दिए हैं। मैंने रिलेशनशिप कवर किया, एग्ज़ाम कवर किया और कोर्ट केस कवर किया, हेल्थ कवर किया है यहाँ पे। ठीक है, और ये सारे इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं हमारे लाइफ के। सक्सेसफुल होना है तो आप अपने ग्रैटिट्यूड जर्नल में अगर जर्नल लिखते हैं तो रोज़ाना नियम रखिए कि एक 24 नंबर हमें कहीं ना कहीं पन्ने पे लिखना ही लिखना है। ओके, और हमेशा ब्लू कलर का ही इस्तेमाल करेंगे, तो प्लीज़ कलर को लेके कोई क्वेश्चन मत पुट करिएगा कि हम रेड से लिख सकते हैं क्या, नहीं, ब्लू मतलब सिर्फ और सिर्फ ब्लू। बृहस्पति अब बता देती हूँ, बृहस्पति एक ऐसा प्लैनेट है, गुरु एक ऐसा प्लैनेट है जो हमारी ज़िंदगी में आ, हमें हमेशा तरक्की की तरफ ले जाता है, बढ़ोतरी की तरफ ले जाता है। कैसे? क्योंकि गुरु हमें वो बुद्धि देते हैं, वो पावर देते हैं कि हम अपनी परेशानियों से लड़ पाएँ, सही डिसीजन ले पाएँ, बढ़ पाएँ।
आगे।
ओके, हमें मजबूत बनाते हैं। तो मजबूत जब कोई चीज़ हो जाती है तो वो फिर चीज़ हमेशा खिलने लगती है, आगे बढ़ने लगती है, राइट। तो उसी मजबूती को रिप्रेजेंट करता है प्लैनेट जुपिटर। एंड इसके साइन को लिखने के बाद इतना नंबर मिरेक्युलस है कि रियली आपको वो ब्लेसिंग फील होगी।
ओके, अपने रिलेशनशिप में हर जगह आपको बहुत ब्लेस्ड फील होगा। ओके, सो आप लोग इसको बनाइए, बहुत सिंपल सा है। And yes, that's all. Thank you so much and God bless you all.